Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक रेसिपी। ये रेसिपी मेरी नहीं है, ये सबा की रेसिपी है, saba ka Jahaan channel की रेसिपी है। ये उन्होंने अपने चैनल पे आ, कुछ टाइम पहले एक व्लॉग में शेयर की थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबके साथ भी इस रेसिपी को शेयर किया जाए, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। सो मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर करनी चाहिए। तो चलिए इंग्रेडिएंट देख लेते हैं कि इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। हमें चाहिए मेन इंग्रेडिएंट है वो है ओट्स, और जो भी आपको वेजीज चाहिए, कैरेट, बीन्स, पीस और अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज, तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए होंगी। और आपको कढ़ाई में लेना है थोड़ा सा घी या फिर थोड़ा सा ऑयल, उसमें डालने हैं ज़ीरा और सरसों। और जब ये चटकने लगे तब आपको ऐड करनी है इसमें प्याज। आप दो तीन मीडियम साइज़ की छोटी-छोटी प्याज ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ की दो प्याज ली हैं। अच्छे से इसको भूनना है। जब ये थोड़ी-थोड़ी सी गोल्डन होने लगे तब आपको इसमें डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, जितना आपको पसंद है उतना आप डाल सकते हैं। और अच्छे से इसको भूनना है, इसका कच्चापन सारा निकल जाए, वरना एक अजीब सी स्मेल आती है। तो इसका कच्चापन सारा जब निकल जाएगा तब आपको ऐड करनी है सारी वेजीज। उससे पहले आप इसे भूनते रहिए, भूनते रहिए और भूनते रहिए। अब आपको इसमें ऐड करनी है सारी वेजीज जो भी आपने काट के रखी हैं। आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो, बट सबा ने नहीं डाला था इसलिए मैंने भी नहीं डाला। तो इस सब्ज़ी को भी अच्छे से मिक्स करते रहिए, करते रहिए। और फिर इसमें डालनी है थोड़ी सी हल्दी, जिससे हमारे ओट्स में बहुत अच्छा सा कलर आए, जो कि पोहा स्टाइल में हम बना रहे हैं तो उसमें कलर भी अच्छा आना चाहिए। तो थोड़ी सी हल्दी डालिए और थोड़ी सी डालिए हरी मिर्च, और इसको भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और डाला है यहाँ पे नमक, नमक भी आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है। फिर इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। सब चीज़ें मिक्स होने के बाद फिर हम डालेंगे इसमें एक मीडियम ग्लास पानी। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वरना आपका ओट्स बहुत ज़्यादा गीला और लाल लाल टाइप की हो जाता है, तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, चिपचिपा टाइप का। तो आपको एक मीडियम ग्लास पानी डालना है, जिससे बस आपका ओट्स और आपकी जो सब्जियां हैं वो अच्छे से पक जाएँ, ज़्यादा पानी ना हो। इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे मटर आपकी पक जाए। पाँच दस मिनट पकाने के बाद हम सब्जियों को चेक करेंगे कि हमारी सब्जियां गल चुकी हैं या नहीं। जब आपकी सब्जियां गल जाएंगी फिर उसके बाद आपको धीरे धीरे ओट्स मिक्स करने इसमें। एक साथ सारे ओट्स ना डालें, वरना ये सारा एक साथ चिपक सा जाएगा। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा ओट्स डालें और आराम आराम से उसको मिक्स करें और फिर थोड़ा थोड़ा डालें, फिर मिक्स करें, जिससे वो कच्चा भी नहीं रहेगा और अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा। इसी तरह आपको सारा ओट्स डालकर मिक्स कर लेना है और इसको कवर करके रखना है पाँच दस मिनट के लिए, जिससे स्टीम से और अच्छे से ये पक जाए, क्योंकि हमने पानी ज़्यादा नहीं डाला है। पानी सिर्फ उतना डालना है जितने में ये ओट्स अच्छे से पक जाए, बस कच्चा ना रहे। कच्चा रहेगा तो दांतों के नीचे आएगा। ये देखिए हमारा ओट्स पाँच दस मिनट के बाद पककर अच्छे से रेडी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरा धनिया। हरे धनिया से बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाती है, तो आपको जितना चाहिए उतना आप हरा धनिया डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें एक लास्ट इंग्रेडिएंट है, वो हम डालेंगे नींबू। नींबू से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर एक मैंने छोटा सा नींबू लिया है मीडियम साइज़ का, वो मैंने पूरा डाल दिया है इसमें। और देखिए हमारा जो ओट्स है वो बनकर रेडी है। आप इसे किसी भी टाइम इंजॉय कर सकते हैं, लंच में, ब्रेकफास्ट में और डिनर में, किसी भी टाइम इसे आप खा सकते हैं। मैंने आगे पीछे बोल दिया, आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में और डिनर में कभी भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है ये। तो thank you Saba for this healthy recipe. ऐसी हमें अच्छी अच्छी रेसिपी बताते रहिए, हम ट्राई करते रहेंगे। Thank you and love you so much.